हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं आशा करता हूं आप सभी एकदम से बढ़िया होंगे। और दोस्तों, अगर आप भी यूपी टेट की तैयारी कर रहे हैं या फिर तैयारी करने की सोच रहे हैं तो आपके लिए ये न्यूज़ एकदम से बहुत ज़बरदस्त होने वाली है, ठीक है? क्योंकि आपका जो एग्ज़ाम है यूपी टेट का वो 2020 में नहीं होगा दोस्तों, ये आपका 2021 में होगा, ठीक है? आवेदन की प्रक्रिया आपकी नवंबर माह से शुरू हो सकती है। क्या है दोस्तों, पूरी चीज़ें मैं आपके लिए डिटेल से बताता हूँ। निगेटिव मार्किंग या फिर सेक्शनल जो लागू होगा उसके बारे में भी एकदम से डिटेल में बताता हूँ, ठीक है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है? तो सबसे पहले दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि ये चीज़ एकदम से सत्य है कि आपका यूपी टेट आपका 2020 में तो नहीं होने वाला, ठीक है? अब मैं थोड़ी सी यहाँ पर एक चीज़ थोड़ा सा ये पॉइंट की बात कर लेता हूँ कि पासिंग मार्क्स, कुछ भाई बहन हैं उनको पासिंग मार्क्स नहीं पता होता, उनको मैं बताना चाहूँगा कि एससी और ओबीसी कैटेगरी के लिए 82 मार्क्स जो है आपका पासिंग मार्क्स रखा गया है। अगर आपके इतने होते हैं तो उसमें आप पास माने जाते हैं, ठीक है? और जनरल के लिए 90 मार्क्स होते हैं दोस्तों, और यही है। अब दोस्तों बात करते हैं डेट की, ठीक है? तो ये आपका आज न्यूज़पेपर में निकला है कि नए साल में यूपी टीईटी कराने की तैयारी चल रही है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि प्राथमिक स्कूल में शिक्षक बनने की तैयारी कर रहे प्रतियोगियों के लिए खुशखबरी है। अब देखिए, ये खुशखबरी तो नहीं हो सकती, ठीक है? जितना हम लेट हो रहे हैं ये हमारे लिए खुशखबरी नहीं है, क्योंकि भर्ती आने वाली है और जब भर्ती आएगी हम लेट होते रहेंगे। अगर हमारे हाथ से भर्ती निकल गई तो ये एकदम से मतलब कहना चाहिए, आ, कहते हैं ना अपने ही पैरों पे कुल्हाड़ी मारना, वो वाली बात हो जाएगी, ठीक है? चलो इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि इसका क्या है। से उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यूपीटीटी 2020 कराने का आदेश जल्द जारी होने का संकेत है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय इसका प्रस्ताव काफ़ी पहले भेज चुका है। देखिए, पीएनपी ने प्रस्ताव शासन के लिए एक बार नहीं दोस्तों कई बार भेज चुके हैं, लेकिन वहाँ से कोई रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। जैसे ही शासन से कोई रिस्पॉन्स आता है जल्द ही परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी जाएगी। लेकिन इन्होंने सीधे से यहाँ पर कहा है कि नवंबर माह में ऑनलाइन आवेदन शुरू होने का सिलसिला शुरू होगा। ये चीज़ तो इन्होंने यहाँ पर क्लियर कर दी कि आपका जो ऑनलाइन आवेदन होगा वो आपका नवंबर में शुरू हो जाएगा। हो सकता है नवंबर के स्टार्टिंग में शुरू हो या नवंबर के लास्ट में शुरू हो, ठीक है। और आवेदन प्रक्रिया में लगभग एक महीने का समय दिया जाता है, यानी कि नवंबर टू दिसंबर फिनिश, ठीक है, यानी कि आपका ये साल गया। अब इन्होंने सीधे से यहाँ पर कहा है कि आपकी जो परीक्षा है वो कब होगी, इस बारे में भी इसमें कहा गया है। उसके बाद बात करते हैं सेक्शनल और आपकी निगेटिव मार्किंग के बारे में, ठीक है। तो इसमें हम बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पर इन्होंने दिया है कि प्रस्ताव में दिसंबर अंत तक परीक्षा कराने की योजना पहले बनाई गई थी, लेकिन इस पर कोई भी गौर नहीं किया गया, जिसके कारण कोई भी बात आगे नहीं बढ़ सकी। लेकिन अब क्या हुआ कि परीक्षा जनवरी या फिर फरवरी में हो सकती है। दोस्तों मैंने आपको बताया कि जनवरी में नहीं होगी परीक्षा, आपकी फरवरी में होगी, क्योंकि आपका नवंबर में आवेदन स्टार्ट होंगे और आवेदन होने में एक महीने का समय लगेगा, ठीक है। उसके बाद कम से कम प्रशिक्षुओं के लिए दो महीने का समय तो आपको देना ही चाहिए, इसीलिए आपकी जो परीक्षा है वो मेरे अकॉर्डिंग आपकी फरवरी में होगी, ठीक है। अब दोस्तों थोड़ी सी यहाँ पर बात कर लेते हैं नेगेटिव मार्किंग और सेक्शनल कट ऑफ के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, नेगेटिव मार्किंग अगर होती है या फिर सेक्शनल कट ऑफ होती है, देखिए नेगेटिव मार्किंग आप सभी लोग जानते हैं, सेक्शनल कट ऑफ के बारे में थोड़ा आपको बता देता हूँ। सेक्शनल कट ऑफ का मतलब ये होता है कि हर विषय में आपको पास होना ज़रूरी हो जाएगा, ठीक है। जैसे अगर हम बात करते हैं, एक क्राइटेरिया रखा जाएगा, जैसे मान लीजिए फिफ्टीन क्वेश्चंस हैं, ठीक है, सॉरी थर्टी क्वेश्चंस आते हैं हर सब्जेक्ट से, थर्टी क्वेश्चंस आते हैं, तो थर्टी में एक क्राइटेरिया रखा जाएगा। सपोज that मान लीजिए पंद्रह नंबर का क्राइटेरिया रख दिया उन्होंने कि पंद्रह नंबर हर किसी को लाना ही लाना है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि हर सब्जेक्ट में आपको पास होना ज़रूरी है, ये होता है आपका सेक्शनल कट ऑफ, ठीक है। अगर हम इसके बारे में बात करते हैं तो ये निगेटिव मार्किंग और सेक्शनल कट ऑफ के बारे में अभी तक इसमें कोई भी प्रक्रिया लागू नहीं हुई है दोस्तों। हालांकि हो सकती है, इस बारे में कुछ कह नहीं सकते, लेकिन अभी तक के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। आप लोग तैयारी में जुट जाइए क्योंकि समय दोस्तों बहुत कम बचा है अगर देखा जाए तो, ठीक है। हमारे चैनल पे एकदम बेहतर तरीके से यूपी टेट की क्लासेस शुरू हो चुकी हैं। अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो बेहतर परिणाम के लिए आप यहां से तैयारी कर सकते हैं हमारे चैनल से। और दोस्तों आपसे कहना चाहूँगा तैयारी में जुट जाइए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और अपने सभी भाई बहनों के लिए शेयर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए यदि आप चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो, ठीक है। और घंटी वाले बटन को दबा दीजिए, इससे क्या होगा, इससे आपको नोटिफिकेशन प्राप्त होता रहेगा जब भी हमारी कोई भी लाइव क्लास आती है, ठीक है। तो दोस्तों जुट जाइए तैयारी में समय अनुसार, क्योंकि आपको पता है नई पीढ़ी जो आ रही है वो आपसे ज़्यादा क्या होती है, एक्सपर्ट होती है, ठीक है। तो आप जितना लेट होंगे उतना ही आप पीछे जा रहे हैं, आप इतना समझ लीजिए, ठीक है। क्योंकि आने वाली पीढ़ी में क्या हो रहा है, एकदम से एकदम भागम भाग होती जा रही है नंबर्स की, ठीक है। तो आप जितने अच्छे नंबर्स लाते हैं वो एकदम बहुत अच्छी बात है। तो दोस्तों जुट जाइए तैयारी में, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी वाले बटन को दबा दीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। ओके, तो चलिए बाय बाय दोस्तों, जय हिंद।